जोशीमठ में ग्लेशियर गिरने से डैम टूट गया है। इसमें कई लोगों के बह जाने की बात कही जा रही है। डीआईजी एसडीआरएफ रिद्धिम अग्रवाल ने कहा है कि ऋषिगंगा प्रोजेक्ट से जुड़े मजदूर लापता हो गए हैं। उत्तराखंड त्रासदी के बाद चमोली से लेकर हरिद्वार तक अलर्ट जारी कर दिया गया है। गंगा और सहायक नदियों के किनारे के रास्ते बंद कर दिए गए हैं। गंगा के किनारे के सभी कैंप खाली कराए जा रहे हैं। जोशीमठ और तपोवन के इलाके में घरों को खाली कराया जा रहा है। एहतियातन भागीरथी नदी का फ्लो रोक दिया गया है। अलकनंदा का पानी का बहाव को रोका जा सके इसलिए श्रीनगर डैम तथा ऋषिकेश डैम को खाली करवा दिया गया है। एसडीआरएफ अलर्ट पर है और आपसे ये विनती किया जा रहा है कि आप बिल्कुल अफवाह न फैलाएं और लगातार इस बात को लेकर के अब जो है उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने लिखा है, मेरी आपसे विनती है अफवाहें ना फैलाएं, मैं स्वयं घटनास्थल के लिए रवाना हो रहा हूं। रात की खबर यह है कि नंदप्रयाग से आगे अलकनंदा नदी का बहाव सामान्य हो गया है। नदी का जलस्तर सामान्य से अब एक मीटर ऊपर है, लेकिन बहाव कम होता जा रहा है। राज्य के मुख्य सचिव, आपदा सचिव, पुलिस अधिकारी और समस्त टीम आपदा कंट्रोल रूम में स्थिति पर लगातार नजर रख रही है। गृह मंत्री अमित शाह ने ट्वीट किया है कि उत्तराखंड में प्राकृतिक आपदा की सूचना से संबंध में मैंने मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत, डीआईजी आईडी आईटीबीपी और डीजी एनडीआरएफ से बात की है। सभी संबंधित अधिकारियों को लगातार लोगों को सुरक्षित करने में युद्ध स्तर पर काम करने के लिए बोला है। एनडीआरएफ की टीमें बचाव कार्य के लिए निकल गई हैं। देवभूमि को हर संभव मदद दी जाएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत और अन्य वरिष्ठ अधिकारियों से बात की। उन्होंने बचाव और राहत कार्य का जायजा लिया। अधिकारी प्रभावित लोगों को हर संभव मदद प्रदान करने के लिए काम कर रहे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, खबरें अभी तक।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.